अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो Mushroom है ये Vegetarian में आते हैं या Non Vegetarian में आते हैं, तो मोस्टली आप सभी का आंसर होगा कि ये प्लांट्स की कैटेगरी में आते हैं, तो इस वजह से इन्हें हम Vegetarian में कंक्लूड करेंगे। तो चलिए इसी के बारे में जानते हैं। मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने स्टडी चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक न्यू इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में, अननोन फैक्ट के बारे में कि Mushroom क्या है, Vegetarian है या Non Vegetarian है और क्यों इन्हें खाया जाता है, क्यों ये एडिबल इन नेचर होते हैं। So let's start. जैसा कि हम सभी का जो मोस्टली आंसर होगा कि ये जो Mushroom है ये प्लांट्स की कैटेगरी में आएंगे, लेकिन बिल्कुल नहीं, ना तो ये प्लांट्स में आते हैं ना ही ये Non Vegetarian में कंक्लूड किए जाएंगे। इवन कि ये जो Mushroom है ये एक फंगस होती है जो कि एडिबल फंगस है, जिसे हम Mushroom का नाम देते हैं। लेकिन अब ये जो Mushroom है जो खाई जाती है ये काफ़ी प्रोटीनिशियस इन नेचर देखने को मिलती है। इसके बावजूद Mushroom की भी काफ़ी किस्में होती हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि सभी की सभी जो स्पीसीज हैं इस Mushroom की वो सभी एडिबल होंगी, बिल्कुल नहीं, बल्कि ये काफ़ी हार्मफुल भी होती हैं हमारी बॉडी के लिए। कुछ ही ऐसे स्पीसीज हैं जो कि एडिबल इन नेचर हैं, जो कि हम सभी कंज्यूम करते हैं Mushroom के नाम से जिसे जाना जाता है। अब इसके अलावा जो सबसे हार्मफुल Mushroom देखने को मिलती है that is the Amanita. ये जो एमानिटा है ये काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होती है, अगर इसका कंज्यूम कर लिया जाए तो हमारी डेथ तक हो सकती है। तो इस तरह से हम ये ज़रूर बोल सकते हैं कि सभी की सभी जो स्पीसीज हैं, सभी की सभी जो प्रजातियां हैं Mushroom की, वो एडिबल होंगी, बिल्कुल नहीं। कहा भी जाता है कि ये जो गौतम बुद्धा हैं इनकी भी डेथ इसी के कारण हुई थी, इन्होंने भी कुछ ऐसी ही चीज़ का उपयोग किया था जिसकी वजह से इनकी डेथ हुई थी। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि ये जो Mushroom है ये काफ़ी ज़्यादा हाई प्रोटीनिशियस इन नेचर होते हैं, जो कि एडिबल होते हैं, जो कि हम सभी कंज्यूम करते हैं। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में हमने बात की है Mushroom की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। काफ़ी ज़्यादा प्रोटीनिशियस नेचर के होते हैं और एडिबल होते हैं, जो कि हम सभी इन्हें कंज्यूम करते हैं। उम्मीद करती हूँ आज का फैक्ट आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट हो, आप सभी के लिए हेल्पफुल हो। अब हम मिलेंगे न्यू वीडियो में कुछ न्यू इंटरेस्टिंग फैक्ट के साथ। अगर हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि जब भी हम यहाँ पर किसी भी तरह की न्यूज़ यहाँ पर लेकर आएँ या फिर कोई भी अननोन फैक्ट की वीडियो लेकर आएँ, या फिर जैसे कि आप सभी को पता है हमारे यहाँ पर स्टडी की वीडियोस भी अपलोड की जाती हैं, तो उन सभी का फ़ायदा लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you so much for watching the video.